कि वह स्थाएम ही है कोई विल्डर कस्टुमर्स के लिए इतना सोच रहा है बहुत संब तो गर में रहते हैं अगर कस्टुमर के बारे में सोच के चलेंगे जो चीज हमें चाहिए वो हमारे कस्टुमर को भी चाहिए तो मुंदुभाय जैसे हम डैट अब आगे हमारे साइट ठीक है तो इस कार्म बताइए सबसे पहले तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं बिल्डिंग के अंदर आने के बात करते हैं डवल बतान की बढ़िया क्वालिटी की चौकर्ट यूज करी गई है सबसे पहले जो चीज हमारे एंट्रेंस पर लगी हुए वह है एक डॉर हाई ब्लॉस के अंदर दोर लगा हुआ है है और साथ ही साथ आप इसको अंदर आके देख सकते हैं इसमें हाइड्रॉलिक चैनल यूज किया गया है ओके राइट यह हो गया हमारा लॉक के लिए कोई चाबे की जरूरत नहीं है कुछ नहीं है सेंटर लॉकिंग के साथ पूरा साथ में से आप देख सकते हैं बहुत बारीक चीज है किस क्वालिट की कुंडी लग रखी है स्टॉप पर आपका मेगनेटिक लगा रखा है ताकि दर्वाजे खराबना हो यह सब छोटी-छोटी चोटी-छोटी एकसेसरी जो कस्टमर जब घर के अंदर आता है उसकी उमीद होती है कि हाँ बिल्डर हमें चीज दे रहा है हमें क्वालिटी प्रोड़क्ट अब आते ही सबसे पहले में मिल रहा एक बड़िया सा इंटर कॉंड कोई सेपरेट हैंड सेट की जरूरत नहीं है यहीं से दर्वाजा खुल जाएगा यह आप देख सकते हैं बार का लाइव कैमरा इस टम चालू है और सबसे बेस्ट पार्ट इस बिल्डिंग में जितने फ्लैट हैं उनके लिए सेपरेट कैमरा से लगाए गए है जो भी किसी बाई चांस किसी के एक फ्लैट या किसी एक कैमरा में कोई प्रॉबलम आई है वो पर्टिकुलर उस यूनिट का रहा है वो रेक्टिफाई हो सेके इससे बाकी सब फ्लैट वालों को परिशानी ना जिरनी पड़े अब आचुके हैं इस हॉल के अंदर बिल्कु करना चाहता हूं खुबसूरत फॉल सेलिंग बहुत ही बहतरी एलडी लाइट और कॉब लाइट का बहुत ही खुबसूरत मिश्रन जिसे आप कह सकते हैं किचन हो जो भी जहां पर भी लाइट यूज करी गई है सब की दो साल की वारेंटी है कोई भी प्रॉबलम होगी लड एक काम दुब लाइट करवा के दिया है और डेख सकते हैं कि इसलिए कर वा कर वाओ है कंब को उमीर बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत रीन इसी वाल पेपर को मैं यूज कर रहा हूँ चत पे भी अच्छा और सेलिंग के लिए नॉर्मल ही लोग क्या करते हैं सिरफ नॉर्मल पेंट कर वालेते हैं हल्का से डिजाइनिंग कर आ लेते हैं नो कॉंबिनेशन अकर देना है तो बॉस आपको वाल पेपर का कॉंबिनेशन सिलिंग में देना है मजा आना चाहिए गेट आप आनी चाहिए बॉस अब चलते हम अपने साथ ही अटैश्ट किचन की तरफ बहुत ही सुंदर किचन मना हुआ है कि इसकी आप सिलिंग और जो चिमनी देखाओ अब यह हुआ सौफ्ट क्लोजर वह आज आती है नॉइज चैनल खराब हो जाते हैं जिस वजह से यह सब चीजे ना छोड़ी चीजे ध्यान रखने पड़ते हैं एक बिल्डर वही सक्सेस्फुल है जो उपने काम के प्रतीव जागरोब रहते हैं बहुत ही प्रिसरी के लिए यहां दिया गया है यह आपका सीधा ट्रेस होगए निचे प्लेट्स होगरा रखने के लिए रख दिया गया है रख दिया कि अगया यहां पर आती है कि मैंने कटिंग भी पहले कर रहा है अच्छा पहले ही कटिंग भी कर रहा है कि आरो के लिए भी ताकि बाद में फिर वही कारपेंटर को बुलाओ यह सब परेशानियों के देख ना बड़े अब यह चिमनी यहां लगी हुई है सीधा एक्जोशन वहां पर जा रहा है उसक अब आते हैं हम इसके साथ सब अटैच खुबसूरत से बेड्रों के अंदर यह हमारा मास्टर बेड्रों तेक सकते हैं बहुत ही खुबसूरत सेलिंग की गई है और हमारा जो कॉम्बिनेशन काम करने का तरीका वह यह है कि छत को भी हम उसी तरीके से सजाते हैं जैसे बाल अब यह तरफ से सिर्फ एक हमारा एक जो हमारे पास आरहा रहा वह एक टॉपिक माइंड में लेकर जाए और टाफ बेंडर्टाप बिल्डर्स थेक है अब बहुत ही खुबसूरत बाल बेपर गुड कोश्च एसलिंग साथ साथ अगें जितनी लाइट यूज की गई है बह बिल्कुल देखें अब यहां पर आता है ब्रेंडिड सुचेज जो लगाए गए है यह इंडिकेटर से देख सकते हैं कोना के सुचेज अब यही चीज आपको साथ में मैंने दे दिया अब आते ही सबसे पहले कस्टुमर को क्या जी पंखा लगा पंखा लगाते ही बहुत अब तो रेगुलेटर लगवाना है चोटी-चोटी चीजे अगर अब इन चीजों का स्टार्टिंग में ध्यान रखते हैं तो अपने कस्टमर के लिए रखते हैं उनको परशानी नहीं से जोगी है कोई विल्डर कस्टुमर के लिए इतना सोच रहा है बहुत सम भी तो गर इदू पारिया डा रख लिए बहुत ही खुबसूरत साइज का हमने विंडो यहां पर लगवा रखा है वेंटिलेशन के लिए साथ में हमारी मास्टर बेट्रूम है इसलिए साथ में एक अटैच वाश्रूम भी इसके अंदर आपको एक बात्रूम का भी वियू दिया और एलेडी लाइट्स कॉंब लाइट अगई वाश्रूम के अंदर भी उसकी गई है मास्टर बेट्रूम है बढ़िया बालकनी इसके अंदर है बचाओंगा आपको इपर बालकनी का भी लुक दिखा जाएता है एक बाल नाइस बहुत ही बढ़िया स्पेशियस बालकनी ए अगें चोटी सी बारी की कपड़े सुखाने के लिए एंगल्स मता आगे कुछ करवाना ने खाली आगे लिए यहां पर टूटी मिल गई नीचे आपको इलेक्ट्रोनिक पॉइंट मिल गया यहां पर वाशिंग मशीन लगाए कपड़े दोए और यहां पर सुखा दिए सार हो चलते हम अपने सेकंड रूम की तरफ बहुत ही खुबसूरत और स्पेशियस बेडरूम जैसे कि अब देख सकते हैं रूम का साइज ही बहुत खूबसूरत है और एस यूजूल अंदर का कमरा है इसलिए हम इस चीज़ का ध्यान रखते हो हमने अंदर वाले रूम में भी और स्प्डििट की फिटिंग करवा कि दिए उस भी है अब कवर में चोटी चोटी बारीकी है अब कस्त्मयर को आप कया है सकते हो कि काली बावस मैंने बाहर वाले अन्दर कर वाद भी स्फिटिट खरके दिए है सीथा हां कि अपने ऍस विट रहे रहना है बस फर counterparts बश पर अलमीरा अगे अंदर paint use नहीं करा गया अंदर और बाहर आप देख से तो कहीं बहीं पेंट यूज़े और कील भी हैं तो सब ड्रिल्ट से सबकुछ हर चीज वो ठोकने ठाकने वाला काम कुछ नहीं कर रहा इसके अंदर ये सब चीजे quality जब लेंगे बहार लोग पेंट करवा देबार टेपिंग यह इतनी बारेक चीजें कस्टमर को जब बेस्ट क्वालिटी प्रोड़क्ट में जायेगा ना कस्टमर तो वह यह सब चीजें नोट करेगा हमारी एक एक चीजी नोट करेगा इस वीडियो इंदर कि हमने क्या बिल्कुल मतलब कोई भी नोइसी नहीं है बिल्कुल यह सब चीजें यह क्वालिटी प्रोड़क्ट है इस लिए अब आप यह सब चीजों को देखते हैं और वह प्रोड़क्ट अच्छा लगा है बैन आप तो जैसे यह अली शैड देख लेखें और इसके बाद क्या लें करने वाले हैं अब हम चल रहे हैं इसी फ्लैट को फर्निस्ट फ्लैट में करने के लिए कि अग्याइब